इस वीडियो में मैंने Conic section चैप्टर है क्लास इलेवेंथ का, और उसमें भी इलिप्स को बड़ा डिटेल में डिस्कस किया है। तो मैं सबसे पहले बात करूँगा कि इलिप्स हमें देखने को कहाँ मिलता है, अराउंड अस कहाँ कहाँ हमें इसको देखने को मिलता है। फिर इलिप्स की इक्वेशन की डेरिवेशन की मैंने बात करी है कि ये आई कहाँ से, इससे रिलेटेड टर्म्स भी मैंने डिस्कस करी हैं। और लास्ट में इस वीडियो के मैंने NCERT बुक है उसके जो 10.3 है ना इलिप्स से रिलेटेड एक्सरसाइज, उसके सॉल्यूशन डिस्कस करें। तो सबसे पहले तो ये होता है सर इसको पढ़ें क्यों, हमें इलिप्स है ना वो देखने को कहाँ मिलती है वो बताता हूँ। देखिए आप में से इस बात को एग्री करोगे कि जब भी इलिप्टिकल पाथ की बात होती है ना तो प्लेनेटरी मोशंस की बात होती है, यानी कि अर्थ सन के अराउंड हो या कोई भी प्लेनेट सन के अराउंड हो, तो ये इस तरह का जो पाथ अर्थ फॉलो करती है ना या कोई भी प्लेनेट फॉलो करता है ना, तो उस पाथ को इलिप्टिकल पाथ यानी कि इलिप्स बोलते हैं, करेक्ट। फिर अगर हैंडबॉल की बात करें तो इसकी भी बड़ी इमेज इस तरह से आती है। दूर कहाँ जाना, वाटरमेलन ले लेते हैं। अच्छा, मैंने ना कई बार मिरर में या फर्नीचर में भी देखा है कि वो रेक्टेंगुलर की बजाय कई बार इस तरह का इलिप्टिकल उसमें डिजाइन में बनाते हैं। तो डिजाइन में तो बहुत ज़्यादा इस का यूज होता ही होता है। अगर ये शेप इतना ज़्यादा यूज में है, हमारी अर्थ ही इतने अराउंड सन इसमें है, तो क्यों ना इसको डिटेल में पढ़ें। चलिए तो मैं इसका मीनिंग से लेके डिटेल में पढ़ते हैं कि है क्या इलिप्स। देखिए पहले मैं इलिप्स की डेफिनेशन ले लेता हूं। डेफिनेशन सिर्फ समझाने के लिए मैं आपको बिल्कुल इसको करेक्ट करके बताऊंगा। देखिए क्या कह रहे हैं, कहते हैं ellipse is the set of all points in a plane, the sum of whose distance from two fix point in the plane is constant. मैं अंडरलाइन कर रहा हूं कांस्टेंट डिस्टेंस होगा और टू फिक्स पॉइंट। ये कहना क्या चाह रही है बता रहा हूं। कहता है भैया मान लीजिए आपके पास दो पॉइंट है, एफ वन और एफ टू फिक्स पॉइंट है, और आपने यहां पे खड़े हो पी वन पे, तो कहता है आपके यहां रस्सी है, एक रस्सी है जो आपने पकड़ रखी है, इस रस्सी की जो लेंथ है ना, देखिए मैं लिख देता हूं, यानी कि P one F one plus में पी वन एफ टू है ना, फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि ये टेन मीटर का है, ये टेन मीटर है तो ये थ्री मीटर मान लीजिए, ये सेवन मीटर मान लीजिए, डन। अब कहते हो रस्सी की लेंथ तो सेम है, फिर आप आगे चले, आपने क्या करा, यहां पे चले तो ये हो गया फोर मीटर और ये हो गया सिक्स मीटर। तो आपने देखा इन दोनों डिस्टेंस से जो सम ऑफ डिस्टेंसेज है ना दोनों फिक्स पॉइंट से, वो कांस्टेंट है। और आगे चलते हैं, देखिए यहां पे आए तो यहां पे मान लीजिए आपका ये हो गया अगेन सेवन और यहां पे हो गया थ्री। अगर आप कहीं पे भी जाते हो तो जहां जहां आप जाते हो ना, उस रस्सी को पकड़ के जो रस्सी की लेंथ है ना वो सेम है। तो एक चीज है कि जो आपके फुटप्रिंट्स बनेंगे ना, यानी कि आपके पैरों के निशान जहां बनेंगे वो पैरों के निशान को आप ज्वाइन करोगे ना तो एक इस तरह का पाथ ट्रेस होगा, और इस तरह के पाथ को हम कहते हैं इलिप्स।
क्लियर हुई? अब इसमें जो काम की चीज है ना वो ये आती है कि सर ठीक है ये आपने बता दिया, ये जो दो फिक्स पॉइंट है ना इसको फोकस कहते हैं, और मैं कोशिश करता हूं कि इलिप्स से रिलेटेड जो भी टर्म है उनको डिटेल में पढ़ें। चलिए अब है ना important terms related to ellipse वो डिस्कस कर लेते हैं। देखिए सबसे पहले तो मैं बताता हूँ फोकस का प्लूरल है ना वो फोकाई होता है, यानी कि फोकस जो है वो सिंगुलर है, राइट। ये कहता है the two fix point, ये दो फिक्स पॉइंट जहां से कोई भी इसके सरकमफ्रेंस पे जो पॉइंट था ना, जो डिस्टेंस मेंटेन कर रहे थे ना, इन दोनों का सम जो कांस्टेंट था, तो ये फिक्स पॉइंट को फोकस कहते हैं, ठीक है। फोकाई इसका प्लूरल है। नेक्स्ट पॉइंट ले, नेक्स्ट टर्म ले लेते हैं। देखिए सेंटर की क्या बात कर रहा है, ये कह रहा है कि भैया ये mid point of the line segment joining foci is called centre. ये दोनों फोकस थे ना, इन दोनों फोकस को जो लाइन सेगमेंट ज्वाइन करती है उसको मिड पॉइंट को सेंटर कहते हैं। अच्छा सेंटर से ना ये सी डिस्टेंस पे है, ध्यान रखना कौन, फोकस, और ये भी सी डिस्टेंस पे है फोकस, ठीक है। तो मैंने एक सी अल्फाबेट इंट्रोड्यूस किया है। सी क्या होता है कि it is a distance from the centre. और ले लेता हूं एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट ले लेता हूं, वर्टिसेस की बात करते हैं। देखिए वर्टिसेस आपने उसमें भी पढ़ा होगा पैराबोला में। वर्टिसेस यहां पे क्या है, कहते हैं end point of a major axis is called vertices. ये मेजर, ये जो पॉइंट है ना ए और बी, ये वर्टेक्स है और वर्टिसेस इसका प्लूरल है, और इसका डिस्टेंस ए होता है किससे, सेंटर से। ये लीजिए यहां से भी ए डिस्टेंस पे है और यहां से भी ए डिस्टेंस पे हो गया, तो एंड पर ये मेजर एक्सिस कहलाता है, करेक्ट। ये ए बी लाइन को मेजर एक्सिस का नाम दिया है यहाँ पे। मेजर एक्सिस के एंड पॉइंट्स को क्या कहते हैं, वर्टिसेस कहते हैं, यानी कि ए और बी को एंड पॉइंट को वर्टिसेस कहते हैं। चलिए नेक्स्ट ले लेते हैं। अब मेजर एक्सिस की बात हुई है ना, तो बात आती है सर होता क्या है मेजर एक्सिस, तो मेजर एक्सिस का मीनिंग बताता हूं। कहता है line segment through which foci of the ellipse is called the major axis. एक लाइन सेगमेंट जिसपे दोनों फोकस लाई करते हैं ना, इस लाइन सेगमेंट को क्या कहते हैं, मेजर एक्सिस। फिर बात आती है सर माइनर एक्सिस क्या होता है, बिल्कुल लीजिए माइनर एक्सिस बताता हूं। माइनर एक्सिस की डेफिनेशन है the line segment through the centre, एक लाइन सेगमेंट जो सेंटर से पास करे, and perpendicular to major axis. ये जो लाइन है ना जिसके ऊपर ब्लू इंक से मैं कर रहा हूं, इस सीडी लाइन को माइनर एक्सिस कहते हैं। देखिए मैंने माइनर एक्सिस लिखा हुआ है।
तो यहाँ पे चार पॉइंट्स के मैंने मीनिंग बताए हैं। डन। अब मैं बार बार में ए बी सी ऐसा बात कर रहा था। मैं क्या बात कर रहा था कि भाई सी क्या होता है? सी मैंने क्या बताया कि भाई ये सेंटर से जो डिस्टेंस है ना वो सी डिस्टेंस है। फिर मैंने ए क्या बताया, किसी वर्टेक्स से ना सेंटर का डिस्टेंस है ना ए बताया, यानी कि ये ए बताया। फिर बी क्या बताया, ये जो बात कर रहे थे ना माइनर एक्सिस की, इस पॉइंट से लेके और ये सेंटर तक का जो डिस्टेंस है ना वो बी बताया। तो मैंने तीन अल्फाबेट है ना वो आपसे इंट्रोड्यूस करें। एक करा है ए, यानी कि वर्टेक्स के केस में ये वाला ए है, ठीक है। दूसरा अल्फाबेट क्या करा है, बी करा है। तीसरा अल्फाबेट सी। अब अगली स्लाइड में ना बात करेंगे, अगर ए बी सी आपको क्लियर हो गया है तो इनमें रिलेशन क्या है। देखिए इस केस में मैं क्या बात करने वाला हूं, मैं ए बी सी के बीच में रिलेशन की बात करूंगा। सर ये आप होता क्या है, ए होता है सेमी मेजर एक्सिस, ये वाला सेंटर से और यहां तक का डिस्टेंस ए कहलाता है। सेमी माइनर क्या है, यहां से लेके और ये क्यू है, ये बी कहलाता है। सी क्या है, एक फोकस से सेंटर का डिस्टेंस। इनमें रिलेशन पढ़ते हैं। देखिए पहले चीज बताना चाहता हूं, डेफिनेशन आपको इलिप्स की याद है? अगर डेफिनेशन याद है तो एक चीज मैं आपको लिख रहा हूं, आपको पकड़ में आ जाएगी, वो क्या चीज है, ठीक है। अब देखिए अगर आपको डेफिनेशन पता है ना तो डेफिनेशन याद दिलाता हूं। डेफिनेशन ये थी इलिप्स की कि भैया कोई भी पॉइंट इन दोनों फोकस से या P का डिस्टेंस हो या Q का डिस्टेंस हो सेम हो, तो P का डिस्टेंस F1 से, P का डिस्टेंस यानी कि F1P और P का डिस्टेंस F2 से यानी कि PF2, ये बराबर होना चाहिए। किसके बराबर होना चाहिए? देखिए ये Q का डिस्टेंस F1 से और Q का डिस्टेंस F2 से। पहले ये डिस्टेंस निकालते हैं, F1P और F1 F2P। अच्छा F1P जो है ना, F1P ये बराबर होगा F1O plus में OP, हाँ या ना, यानी कि ये मैंने इसको दो में तोड़ दिया, F1 और OP। F1O तो मुझे पता है भैया ये तो C है, ये लीजिए मैंने C लिख दिया। अच्छा OP भी मुझे पता है, OP कैसे निकाला, OP बड़ा आसानी से निकाला, ये तो C है, ठीक है जी, और ये A minus सी है, ये देखो मैंने A minus सी लिखा है। आप बोलो सर कैसे? भैया A minus सी क्यों है, क्योंकि ये पूरा A है और यहां से C minus कर देते A minus सी, तो सीधी सी बात करो तो ये A distance है, ये A distance है। फिर बात करें F2P, F2P जो है वो A minus सी है। मैं इन दोनों को सिंप्लीफाई कर दूं तो देखा जाए तो 2A आया। सर आप कहना क्या चाह रहे हो? मैं ये कहना चाह रहा हूं कि इन दोनों का डिस्टेंस 2A है। अच्छा फिर तो भैया ये भी डिस्टेंस 2A होना चाहिए। कौन सा डिस्टेंस? ब्लू लाइन से कर रहा हूं, Q से F1 और Q से F2 क्यों होना चाहिए? एज पर डेफिनेशन, हमारी तो डेफिनेशन ही इलिप्स की ये थी, तो ये डिस्टेंस भी मैंने 2A कंसिडर कर रहे हैं। अब ये डिस्टेंस कैसे निकालें? ये सी है और ये बी है तो ये वाली लाइन आ गई पाइथागोरस थ्योरम से बी स्क्वायर प्लस में सी स्क्वायर का स्क्वायर, इसका भी पाइथागोरस से आ गया बी स्क्वायर प्लस में सी स्क्वायर। अब ये वाला टू ए और ये वाला two into B square plus C square का स्क्वायर दोनों इक्वेट करूंगा मैं। चलिए अब इक्वेट करते हैं। इक्वेट क्यों कर रहे हैं? क्योंकि भाई डेफिनेशन यही थी ना कि दोनों का डिस्टेंस कांस्टेंट होता है, तो टू ए स्क्वायर ये लिख दीजिए और ये टू बी स्क्वायर प्लस में सी स्क्वायर यहां लिख दीजिए। फिर मैंने दोनों तरफ स्क्वेयरिंग कर दी, स्क्वेयरिंग कर दिया तो स्क्वायर रूट हट जाएगा, यहाँ फोर आएगा, यहाँ टू आएगा और यहाँ ए बचा देखा जाए तो, राइट। अब इसको ये मेरा रिलेशन बन गया a is equal to B square plus में सी स्क्वायर, या फिर आप ऐसे कह लो A square is equal to B. ये क्या पढ़ा रहा हूं मैं आपको? मैं आपको रिलेशन बता रहा हूं ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस में C, A square is equal to B square plus में सी स्क्वायर। डन। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। ये देखिए फिफ्थ नंबर क्या पॉइंट है, ये क्या कह रहा है, स्पेशल केस डिस्कस करते हैं इलिप्स का। दो केस बनते हैं। अगर मान लीजिए सी जीरो हो जाए, सी क्या था, ये सी था F1 से सेंटर का डिस्टेंस, ये अगर जीरो हो जाए यानी कि ये इसके साथ मर्ज हो जाए एक तरह से ना, सेंटर पे आ जाए, तो कहता है ये जो फोकाई है ना मर्ज हो जाएंगे। मर्ज होने पे क्या हो जाएगा, ये ए स्क्वायर और बी स्क्वायर बराबर हो जाएंगे, ए और स्क्वायर बराबर हो जाएंगे तो जो इलिप्स है ना वो क्या बन जाएगा, सर्कल बन जाएगा। ये तो आप भी मानते हो। अगर ये वाला केस में ये दोनों में सी जीरो हो जाता है यानी कि फोकस है वो सेंटर बन जाता है, तो एक सर्कल की इक्वेशन बन जाएगी इलिप्स। अच्छा दूसरा केस लेते हैं। दूसरा केस क्या है? दूसरा केस ये कहता है कि भाई अगर मान लीजिए ऐसा हो जाए, ये तो आप सर बना कि सी ए के बराबर हो जाए, ये जो सी है ना और ये ए है, अगर ये सी इंक्रीज होके ए बन जाए तो अगर सी ए बन जाएगा तो बी जीरो बन जाएगा, बी जीरो बन जाएगा तो ओबियसली ये जो इलिप्स है ना ये रिड्यूस होके लाइन सेगमेंट हो जाएगी, यानी कि ये लाइन सेगमेंट F1 F2 में कन्वर्ट हो जाएगा। क्लियर? कब? जब सी is equal to, ये एक नंबर का कई बार एमसीक्यू में पूछ लेते हैं। डन। चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ले लेते हैं। इसेंट्रिसिटी बड़ी इंपॉर्टेंट है भैया। इसेंट्रिसिटी का मीनिंग बताता हूं। इसेंट्रिसिटी कहता है, इलिप्स की इसेंट्रिसिटी कहता है ratio of the distance from the centre of ellipse. ये इलिप्स है, मैं एक्चुअल में तीनों की डिस्कस कर रहा हूं जिससे कि आपको एक कंपैरिजन बता पाऊं। ये कह रहा है सेंटर से जो डिस्टेंस है ना सी, उसका रेशियो वर्टिसेस, वर्टिसेस है ये वाला, यानी कि ये डिस्टेंस है ए, तो सी बाई ए है ना वो इसेंट्रिसिटी कहलाता है, ratio of C and A. अच्छा अब बात आती है सर इनमें बड़ा कौन सा है? ऑब्वियसली बड़ा तो ए है। ए अगर बड़ा है, डिनोमिनेटर बड़ा है, तो इलिप्स के केस में हमेशा इसेंट्रिसिटी वन से छोटी होगी।
और पैराबोला के केस में इसेंट्रिसिटी है ना वो ए वन के बराबर होगी। और टीचर मैं अगले एक्सरसाइज में पढ़ाऊँगा कि इसेंट्रिसिटी हाइपरबोला के केस में वन से बड़ी होगी। ये तीनों मैंने एक स्लाइड पे इसलिए डिस्कस डिस्कस कर रहे हैं कि एक नंबर का एमसीक्यू हमेशा आता है। What is eccentricity in parabola, what is in ellipse, what is in hyperbola. क्या याद रखना है कि भैया इलिप्स में लेस देन वन होता है, हाइपरबोला में ग्रेटर देन वन होता है और इक्वल टू वन होता है पैराबोला में। डन। चलिए नेक्स्ट पॉइंट ले लेते हैं, सेवंथ वाला। देखिए सेवंथ पॉइंट क्या कह रहा है, कहता है भाई ये बताओ इलिप्स की इक्वेशन होती क्या है। अभी तक तो इक्वेशन की बात ही नहीं कर रहे हैं, इक्वेशन निकालते हैं। चलिए हमने क्या निकालनी इक्वेशन, हमने निकालनी है कि भैया होती क्या। तो एक पॉइंट मैंने P ले लिया, ये पॉइंट ले लिया। अब ये पॉइंट का F1 से डिस्टेंस प्लस में F2 से डिस्टेंस, ये डिस्टेंस 2a के बराबर है। सर ये 2a के बराबर क्यों मान रहे हो? भाई मैंने अभी पिछले दो स्लाइड में बताया था कि 2a के बराबर क्यों है। मैंने ये पॉइंट यहाँ लिया था और इसका F1 से और F2 का 2a आया था। फिर तो मैं डिस्टेंस फार्मूला लगा देता हूं। डिस्टेंस फार्मूला लगाया PF1, F1 के तो कोऑर्डिनेट हमें पता है, ये तो फोकस है। तो डिस्टेंस फार्मूला से ये मैंने इसको बराबर कर दिया 2a के, ठीक है। अब ये मुझे स्क्वायर रूट हटाना है, मैं इसको ले जाता हूं राइट साइड में, माइनस हो जाएगा। जब मैं इसको माइनस साइड में वहां ले जाता हूं राइट साइड में, तो वह इस तरह का बन जाएगा। अब मैं स्क्वेयरिंग बोथ साइड करता हूं, यहां पे भी स्क्वेयरिंग करूंगा और यहां से इसका स्क्वेयरिंग करूंगा तो पाई इस तरह से पावर टू लगानी पड़ेगी। यहां तो आइडेंटिटी बन रही है देखो, ठीक है। जब स्क्वेयरिंग मैंने दो तरफ करी तो ये बन जाता है ऑन स्क्वेयरिंग बोथ साइड में ए स्क्वेयर लिख देता हूं मैं, अगर आपने नोट करा हो ये बन गया, ये तो स्क्वायर रूट हट गया तो ये तो सीधा है। यहां से टू ए का स्क्वायर करा तो फोर ए स्क्वायर बना, फिर प्लस में करा टू ए बी, इसका स्क्वायर करा, ये टू ए बी है, ये वाली टर्म क्या है टू ए बी है, ये ए स्क्वायर बी स्क्वायर। अगर आप देखो तो ये तो कैंसिल हो रहा है, इसको सिंप्लीफाई इससे कर दीजिए, इसको इसके साथ एक्सपेंड करें, एक्सपेंड करने के बाद सिंप्लीफाई करने के बाद इस तरह की हमारी टर्म्स बन जाती है, करेक्ट। क्या बना यहाँ पे, एक तरफ तो बन गया मुझे स्क्वायर रूट की टर्म्स और ये फोर ए को वहां भेज दूंगा तो ये, अब मैं वापस स्क्वायर रूट हटाना चाहता हूं, स्क्वायर रूट हटाया तो स्क्वायर, स्क्वायरिंग दोनों तरफ करनी पड़ेगी। दोनों तरफ स्क्वायरिंग करने के बाद में मेरे पास जो इक्वेशन बनी वो आपको बताता हूं क्या बन गई। So this is the equation, इसका स्क्वायर करके x square upon a square y square upon a square ये बना, ठीक है। इस वाले को मैंने बराबर कर दिया बी स्क्वायर के। सर क्यों बराबर कर रहे हैं? क्योंकि आपको पढ़ा है थोड़ी देर पहले तो मैंने पढ़ाया था कि जो ए स्क्वायर है ना उसका रिलेशन होता है बी स्क्वायर प्लस में सी स्क्वायर, ठीक है। तो ये ए स्क्वायर माइनस में सी स्क्वायर करोगे ना, यानी कि ये बी स्क्वायर के बराबर है, ये मैंने बी स्क्वायर के। So this is the equation of ellipse जो हम पूरे एक्सरसाइज में यूज करेंगे।
अब बात यह आती है कि सर ये एक ही है क्या? देखिए इलिप्स की एक इक्वेशन नहीं है। अब बात करते हैं इलिप्स की टाइप्स की। अगर टाइप्स की बात करते तो एक इलिप्स जिसके फोकस एक्स एक्सिस पे लाई करें, एक इलिप्स जिसके फोकस वाई एक्सिस पे लाई करें, तो देखिए डिफरेंस क्या है। इसकी इक्वेशन है जो अभी तक हम पढ़ रहे थे, एक्स स्क्वायर प्लस में A square plus Y square upon B square one के बराबर एक्स स्क्वायर। इस वाले में आप देखोगे तो एक्स पे ना ये बी लाई कर रहा है, माइनर एक्सिस लाई कर रहा है, तो एक्स के नीचे बी आ गया। आपको क्या याद रखना वो बता दो। अगर कोई पूछे इसका फोकस बताइए और इसका फोकस बताइए, इसके फोकस का क्या है, plus minus C comma zero, ये लिख दिया plus minus C comma zero. इसके फोकस क्या हो जाएँगे, इसमें हो जाएगा zero comma plus minus C. Foca, foci पे तो कोई फर्क नहीं पड़ा। वर्टिसेस इसमें क्या है, ये वर्टिसेस होते हैं ना, इसके वर्टिसेस हो जाएँगे यहाँ पे plus minus A comma zero, ठीक है। यहाँ पे वर्टिसेस देखोगे तो ये हो जाएगा zero comma plus minus A, ठीक है भाई, ये वर्टिसेस इसके यहाँ पे हैं, राइट। वर्टिसेस दूसरे वाले आप बात करें माइनर एक्सिस वाले तो बी है। फिर लेंथ तो मेजर, मेजर एक्सिस होता है ये वाला ए बी के बीच की लेंथ, यहाँ पे टू ए है। इधर की बात करें तो ये अगर लेंथ देखें ये भी टू ए लेंथ है। फिर माइनर एक्सिस की बात करें, माइनर एक्सिस की लेंथ है ये वाले, बी ऊपर है बी नीचे है, टू बी है। इस केस में भी माइनर इसको कहेंगे टू बी हो जाएगा। अच्छा एक चीज आपने नोट करा, सेंटर क्या है इस केस में, सी, यानी कि सेंटर जो है वो जीरो जीरो है, सेंटर सी नहीं, ये जीरो जीरो ये वाला सेंटर है, और इसमें भी सेंटर क्या है, जीरो जीरो है। अच्छा एक लेटेस्ट रेक्टम है ना, वो नेक्स्ट पढ़ाऊँगा। लेटेस्ट रेक्टम क्या है वो मैं आपको बताऊँगा नेक्स्ट वाले में, और उसको डेरिवाइव ड्राइव करना भी बताऊँगा। अभी बता दो, लेटेस्ट रेक्टम होता है two B square upon A, और इसमें भी सेम होता है two B square upon A. Done. चलिए मैं आप आगे नेक्स्ट स्लाइड पे बताता हूं आपको। ओके, अब मैंने लेटेस्ट रेक्टम की बात करते हैं कि ये क्या चीज होती है। देखिए एक इलिप्स के लेटेस्ट रेक्टम क्या होता है, a line segment perpendicular to major axis. ये जो रेड इंक की लाइन है ना, जो परपेंडिकुलर है मेजर एक्सिस पे और फोकस से पास करती है, इस रेड लाइन को लेटेस्ट रेक्टम बोलते हैं, राइट। और ये लेटेस्ट रेक्टम की जो लेंथ होती है ना, वो होती है two B square upon A. और ए आप सबको ही पता है, ए जो है वो मेजर एक्सिस पे लाई कर रहा है, बी है वो माइनर पे लाई कर रहा है। अच्छा, आपको काम की चीज है कि आपको ये याद रखना है two B square upon A. अब क्वेश्चन तो ये अराइज होता है कि सर मान लीजिए कोई लाइन इसके परपेंडिकुलर नहीं हो तो, तो क्या उसको लेटेस्ट रेक्टम कहेंगे? बिल्कुल नहीं कहेंगे, उसको तो फोकल कॉर्ड कह देंगे ना, यानी कि वो तो फोकस से पास कर रही है।
अब बात करते हैं कि इस लेटस रेक्टम, दो लेटस रेक्टम है, ये देखिए एक ये वाली एक, इसकी लेंथ ये आई कहाँ से, तो वो लेंथ डिस्कस करते हैं कि अगर मैं आपको बताऊं कि भाई ये चीज बनी कहाँ से, तो लीजिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। चलिए अब मैं डेरिवेशन बताता हूं कि भैया two B square upon A आया कहां से, ठीक है। सबसे पहले ना हम सबको पता है ओ तो सेंटर है, जीरो जीरो ओरिजिन है, और ये फोकस है ना वो उसके कोऑर्डिनेट हैं सी कोमा जीरो, क्योंकि एक्स एक्सिस पे लाई करता है। और मैं ये जो ए एफ टू ना इसको एल मान लेता हूं। अगर ये एल है तो आप मानते हो कि इसका ए का कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, सी कोमा एल। बात समझ में आई? मैंने अभी तक क्या करा है, मैंने एक पॉइंट ले लिया है और वो पॉइंट अगर लिया है वो पॉइंट ए के कोऑर्डिनेट लिए हैं और वो कोऑर्डिनेट क्या है, सी कोमा एल ले लिया। अब हमें सबको पता है जो सी है ना वो भैया आपको एसेंट्रिसिटी पता है ना, सी अपॉन ए होता है, ई की वैल्यू सी अपॉन ए होता है ना, तो सी है वो ए ई के बराबर होता है देखा जाए तो। तो ये जो सी है ना इसकी जगह पे मैं ए ई लिख लेता हूं, ठीक है, बिल्कुल लिख लिए। अब ये पॉइंट कौन सा है, ये पॉइंट ए है। अब ये पॉइंट ए जो है वो इलिप्स की इक्वेशन पे लाई करने पर इसको सेटिस्फाई करेगा, क्योंकि भाई ये देखिए इलिप्स पे तो लाई कर रहा है। तो मैं क्या करने वाला हूं, ये जो पॉइंट है ना ये इलिप्स की इक्वेशन में पुट करने वाला हूं। इलिप्स की इक्वेशन में पुट कर देते हैं, कौन सी इक्वेशन, देखिए इलिप्स की ये इक्वेशन है ना, X square upon A square plus Y square upon B. इसमें मैंने एक्स की जगह पे क्या रखा, सी की जगह पे रख लेता हूं, एक्स की जगह पे ए ई रखा और वाई की जगह पे एल, तो ये रखा मैंने ए ई और वाई की जगह पे एल रखा। इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। अब ये ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कैंसिल हो गया, ठीक है, तो इससे क्या बना, अगर ये देखोगे तो ये बना ई स्क्वायर प्लस में एल का स्क्वायर अपॉन बी का square is equal to one. अब ये ई स्क्वायर को मैं यहां ट्रांसपोज कर देता हूं, अगर मैं ई स्क्वायर को ट्रांसपोज कर देता हूं तो ये बन जाता है मेरा वन माइनस में ई स्क्वायर, और इसके साथ में ये जो बी स्क्वायर भी है ना ये भी चला जाएगा, तो ये आ गया आपका एल स्क्वायर की वैल्यू। अब हमें पता है कि भैया ई जो है ना, देखिए आपको इसके बाद बताता हूं, हमें पता है कि ये जो ये एल स्क्वायर की वैल्यू आई है ना, इसमें मुझे ई की वैल्यू पता है, ई कितना होता है सी बाई ए, ठीक है। ई स्क्वायर क्या होता है, C square upon A square, और सी स्क्वायर की वैल्यू आपको पता है, मैंने एबीसी में रिलेशन बताया था कि ए स्क्वायर यूज होता है बी स्क्वायर प्लस में सी स्क्वायर, तो यहां से सी स्क्वायर आ जाएगा ए स्क्वायर माइनस में बी स्क्वायर। तो इसकी जगह पे, इस सी स्क्वायर की जगह पे मैंने लिख दिया A square minus B square, done. Upon A square है, ए स्क्वायर दोनों के नीचे डिवाइड करेंगे तो एक वन आ गया और ये इसमें ये ई स्क्वायर की वैल्यू आ गई। ये ई स्क्वायर की वैल्यू जो मैं यहां से निकाल रहा हूं ना, इस ई स्क्वायर की वैल्यू निकाल के मैंने यहां पे पुट कर दी वन माइनस में, तो ये एल स्क्वायर की वैल्यू आई। अच्छा मुझे एल नहीं चाहिए, एल स्क्वायर नहीं चाहिए था, मुझे एल चाहिए था। एल है ये वाली लेंथ, ये लेंथ एल है और इस एल का यानी कि स्क्वायर रूट लेंगे तो बी स्क्वायर अपॉन ए आ गया। ये भी एल है और नीचे भी एल है, तो देखा जाए तो लेटस रेक्टम तो, तो टू एल के बराबर हो गया। अब इसको अगर मैं टू से मल्टीप्लाई कर दूं तो मुझे लेटस रेक्टम की लेंथ मिल जाएगी। वो क्या मिल जाएगी? लेटस रेक्टम में हमें सबको पता कि ये वाला पोर्शन इसके बराबर है क्योंकि सिमेट्रिक है, तो ये ए एफ टू और एफ टू बी बराबर है तो टू बी स्क्वायर ए बन जाएगा। यानी कि ये जो टू एल है ना, टू इंटू एल की वैल्यू यहां आएगा B square upon A, so this is a two B square upon A. बात बनी, ये था लेटस रेक्टम। चलिए, अगर आपको ये इंपॉर्टेंट पॉइंट समझ में आ गए हैं तो एक्सरसाइज के क्वेश्चन आंसर करते हैं और थोड़ी सी जो नॉलेज है वो डेप्थ होगी। ये क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए अब ये कह रहा है क्वेश्चन वन टू नाइन में ना find the coordinate of foci, फिर वर्टिसेस दो, length of major axis, length of minor axis और इसेंट्रिसिटी। इन तीनों में एक जैसा है। पहले मैं क्वेश्चन नंबर वन कर लेता हूं। ये क्वेश्चन के सबसे पहले ये देखो कि इसमें एक्स स्क्वायर के नीचे 36 है ना, वो 16 से बड़ा है, तो ये इक्वेशन यानी कि इस एक्स स्क्वायर के नीचे वाला ए स्क्वायर बड़ा है। एक चीज है कि यहां पे जो फोकस है ना, फोकाई, वो लाइज ऑन एक्स एक्सिस। पहली चीज तो ये डिसाइड करना है कि वो एक्स एक्सिस पे लाई करता है या वाई पे। अगर एक्स एक्सिस पे लाई करता है तो आप मानोगे कि भैया इसकी जो इक्वेशन, इसका डायग्राम है ना, वो कुछ इस तरह से होगा। डन। अब ये डायग्राम होगा तो इसकी इक्वेशन क्या आ जाएगी? इसकी इक्वेशन आ जाएगी x square upon A square plus में y square upon B square और is equal to one आ गया। कंपेयर करा, ए स्क्वेयर यहां पे आया 36 तो और बी स्क्वेयर यहां पे कितना आ गया 16। ए की वैल्यू यहां से कितनी आ गई 6 आ गई और यहां से बी की वैल्यू कितनी आ गई 4। मुझे ए और बी मिल गया। अब हमें पता है कि जो सी है ना वो, क्योंकि मुझे ये एक पता है कि भाई A square is equal to इनका रिलेशन पता है B square plus C square होता है, तो ये सी क्या हो जाएगा ए स्क्वेयर माइनस में बी स्क्वेयर। तो मैं ए बी सी तीनों निकाल लूंगा। तो ए स्क्वेयर तो मुझे पता है 36 है, 36 माइनस में 16 करा मैंने तो ये मेरा 20 आया, राइट। 20 का स्क्वायर रूट करना है, 20 का 4 इंटू फाइव होता है और इसका स्क्वायर रूट करेंगे तो ये आ जाएगा, सी आ जाएगा टू रूट फाइव। देखिए मुझे सी क्यों चाहिए था, क्योंकि जो हमारा फोकस है ना, जो फोकाई है, उसके लिए मुझे सी चाहिए। हमसे क्या पूछा गया था, आपने नोट करा हो तो हमसे पूछा गया था कि भाई इसके कोऑर्डिनेट निकालो। ये जो फोकस है ना और ये वाला फोकस है, ये plus minus C comma zero, तो सी मुझे मिल गया। सी मिलने के बाद मेरा आसान हो गया, यानी कि प्लस माइनस में two root five comma zero, पहली चीज आ गई। फिर पूछा है वर्टिसेस, वर्टिसेस के लिए ए चाहिए तो ए तो हमारा ऑलरेडी है, ये रहा सिक्स, ये बड़ा आसान हो गया, यानी कि plus minus six comma zero, correct. फिर length of minor axis major axis, देखिए मेजर एक्सिस जो है ना वो ये वाला है, अब देखिए मेजर एक्सिस टू ए है ना तो टू ए तो हमें पता है सिक्स है तो टू इंटू सिक्स यानी कि यहाँ पे आ गया ट्वेल्व यूनिट्स। फिर माइनर एक्सिस पूछा है टू बी तो हमारे पास बी तो फोर है तो ये हो जाएगा टू इंटू फोर यानी कि एट आ गया। फिर E equal to C A है। अच्छा इसेंट्रिसिटी का formula E equal to C है ना, भैया सी तो ये है ना, ये जो सी है ना टू रूट फाइव, इसके नीचे ए कितना है, ए मेरा सिक्स है, तो इसके नीचे मैं सिक्स लिखूंगा तो ये हो जाएगा root five divided by three. अब बात है लेटस रेक्टम, तो two B square, B square तो देखिए सिक्सटीन के बराबर है, ये लीजिए, डिवाइडेड बाई ए करना है, ए मेरा सिक्स है, तो इसको सिंप्लीफाई करते हैं, टू वन जा टू थ्री जा, मेरा इस केस में क्वेश्चन में लेटस रेक्टम आ गया सिक्सटीन बाई थ्री। अगर आपको ए मिल जाता है, बी मिल जाता है और सी मिल जाता है तो ये क्वेश्चन इजी हो जाते हैं। तो पहली चीज जो आती निकलते आती है ना, ये पता करना है कि ये एक्स एक्सिस पे लाई कर रहा है वाई पे। अब देखिए इसमें देखिए वाई स्क्वायर के नीचे वाला बड़ा है ना, तो इस केस में जो इलिप्स होगा ना वो होगा वाई एक्सिस पे जिसके फोकस लाई करेंगे। इस केस में एक्स स्क्वायर के नीचे 16 16 बड़ा है ना, तो इस केस में जो हमारा इलिप्स होगा ना वो उसके फोकस लाई करेंगे एक्स एक्सिस पे। ये एक तरीका है। चलिए एक और वाई एक्सिस का बता देता हूं जिससे होप क्लियर होगा। देखिए इस क्वेश्चन में देख लीजिए, इस क्वेश्चन को करते हैं तो मैंने देखा भाई वाई स्क्वायर के नीचे वाला नंबर बड़ा है, तो वाई स्क्वायर के नीचे नंबर वाला बड़ा है, तो साफ साफ एक चीज क्लियर हुई कि भाई इस केस में जो डायग्राम है ना वो ये वाला बनेगा। ऑलराइट, ये डायग्राम बनेगा। सर हमें पता कैसे लगेगा इसमें, क्योंकि बड़ा नंबर है वाई के नीचे है ना। अब ये इसकी इक्वेशन क्या होती है, x square upon b square plus में y square upon a square equal to one. भैया मेजर एक्सिस है ना वो टू ए होता है, तो ये कंपेयर करा तो बी स्क्वेयर इस केस में 25 आया कंपैरिजन करने पे, ठीक है जी। और इसमें ए स्क्वेयर जो आया वो 100 आया, बिल्कुल ठीक है जी। बी यहाँ पे 5 हो गया, यहाँ पे ए हमारा 10 हो गया। अब मुझे पता है कि भाई रिलेशन जो है ना, कौन सा वाला रिलेशन, सी स्क्वेयर का, वो बराबर होता है ए स्क्वेयर माइनस में बी स्क्वेयर, और इसके ए स्क्वेयर की वैल्यू कितनी है, हंड्रेड माइनस में 25 करा, 75 आया। ये 75 सी स्क्वेयर है, सी कितना हो जाएगा इसका, 25 को 25 इंटू थ्री कर दूंगा 75 को, तो ये 5 इंटू रूट थ्री बच जाएगा। ये सी आ गया आपका, डन। अब देखिए सी निकलने के बाद है ना बड़ा आसान हो जाता है, इसके फोकस के निकालने पड़ेंगे तो plus zero plus minus c, c तो ये है यानी कि plus minus five root three है, ये हमारा सी हो गया। ए मेरा कितना है, अगर आप ए नोट करो तो टेन है, तो यहां पे what is हो जाएगा जीरो प्लस माइनस में टेन।
अच्छा ये टू ए मेजर एक्सिस है तो टू इंटू टेन करूँगा, ट्वेंटी आ गया। फिर आप करोगे टू इंटू बी करेंगे, टू इंटू बी कितना है यहाँ पे, बी की वैल्यू फाइव है तो टू इंटू फाइव करेंगे तो टेन आ जाएगा। फिर E equal to C by A, C है मेरा फाइव रूट थ्री और ए है अगर आप नोट करो तो टेन, तो ये टेन से डिवाइड करेंगे तो रूट थ्री अपॉन टू आ जाएगा। फिर आ जाता है latus rectum two B square, अगर आप देखो तो बी स्क्वेयर की वैल्यू कितनी है, बी स्क्वेयर यहाँ पे है ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव डिवाइडेड बाई ए कितना है यहाँ पे, ए की वैल्यू है टेन, तो टू वन जा टू फाइव जा, इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो फाइव आता है। लेटेस्ट रेक्टम के साथ में ये हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो गया, डन। अब इसमें एक और टाइप आ जाती है, देखिए ये क्वेश्चन आ जाते हैं। अब इस क्वेश्चन को देखते हैं, सारे इस तरह के हैं। अब बोलो सर ये इलिप्स की इक्वेशन तो बन ही नहीं रही, तो इसको इलिप्स की इक्वेशन बना लेते हैं, यानी कि पहले नाइन क्वेश्चन कर लेते हैं। अगर मैं दोनों तरफ क्वेश्चन नंबर नाइन में बोथ साइड एट थर्टी सिक्स से डिवाइड करता हूं, यानी कि divide both side by thirty six. अच्छा बोथ साइड बाई थर्टी सिक्स से क्यों कर रहे हैं, क्योंकि भैया ये वन बन जाएगा, ये आ जाएगा हमारा four x square upon thirty six, ठीक है, ये हो जाएगा nine y square upon thirty six और ये हो जाएगा थर्टी सिक्स के नीचे थर्टी सिक्स, डन। ये हो जाएगा एक्स स्क्वेयर अपॉन में नाइन, यहाँ पे आया वाई स्क्वेयर अपॉन में अगर आप देखोगे तो फोर और यहाँ पे वन। अब आपने ये साफ देखा कि ऐसे क्वेश्चन में x के नीचे वाला नंबर बड़ा है, अगर x के नीचे वाला बड़ा है तो ये जो इक्वेशन है ना वो इस x axis पे बनेगा, इसका फोकस है ना वो x axis पे लाई करेंगे। अगर फोकस x axis पे लाई कर रहे हैं तो इक्वेशन क्या हो जाएगी, ये वाली x square upon a square upon. अब इसके साथ कंपेयर करते हैं, इसको कंपेयर करेंगे तो क्या बन जाएगा, ए स्क्वेयर जो है ना वो मेरा यहां से बना नाइन, ठीक है, और बी स्क्वेयर बना फोर। अगर ए की बात करो तो ए यहां से थ्री आया, बी यहां से टू आया। अब नेक्स्ट टारगेट है सी निकालना, तो सी का फार्मूला हमें पता है ए स्क्वेयर माइनस में बी स्क्वेयर और ऊपर ये लीजिए आप square root, a square nine minus में बी स्क्वेयर फोर और स्क्वेयर रूट कर दिया तो इस केस में रूट फाइव आया। अगर ए बी सी मिल जाते हैं तब तो बड़ा आसान हो जाता है, मुझे सिर्फ वैल्यू सब्स्टिट्यूट करनी है। देखिए बड़ा इजी हो गया, कैसे कि मुझे सी भाई कोऑर्डिनेट चाहिए ना किसके, फोकस के, तो ये तो सी तो वैल्यू मुझे पता है, सी कितना है फाइव है, तो यहां पे लिखूंगा मैं प्लस माइनस में रूट फाइव कोमा जीरो, यहां मैं लिखूंगा ए की वैल्यू, ए कितना है थ्री है, तो प्लस माइनस में थ्री कोमा जीरो। फिर मैं अगर लिखूंगा मेजर एक्सिस टू ए है तो टू इंटू थ्री यानी कि सिक्स आ गया। टू बी है, बी की वैल्यू कितनी है टू, तो टू इंटू टू यानी कि ये आ गया फोर। ये किसकी वैल्यू आई माइनर एक्सिस। चलिए सी सी अपॉन इसेंट्रिसिटी होता है ना तो सी तो रूट फाइव है और ए की वैल्यू हमें थ्री मिली है तो रूट फाइव बाई थ्री आ गया। अब लेटेस्ट रेक्टम की बात करें तो बी स्क्वेयर यहाँ पे मेरे पास फोर है, बिल्कुल ठीक है। ए जो है वो यहाँ पे थ्री है और अगर इसको सिंप्लीफाई करके दे तो एट बाई थ्री है, ये आपका लेटेस्ट रेक्टम आ गया। डन मेरे हिसाब से यही चीज़ पूछी गई हमसे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अब क्वेश्चन टेन से लेके ट्वेंटी के बीच में कर लेते हैं। कहता है कि भाई हमें अब इनकी टाइप्स देखिए एक जैसी है। वर्टिसेस गिवन है फोकाई गिवन है और इक्वेशन निकालने के लिए कह रहा है। मैं इसको चले ट्वेल्थ क्वेश्चन कर लेता हूँ, सबसे पहले आपको आइडिया लग जाएगा। कहता है वर्टिसेस जो है ना अच्छा आपको पता है वर्टिसेस भैया ए कोमा ज़ीरो है, यानी कि ये वर्टिसेस ये जो फोकाई है ना, वो एक्स एक्सिस पे लाई करता है। Foci lies on X axis. अगर ये एक्स एक्सिस पे लाई करता है तो ये जो डायग्राम है ना, आप एग्री करोगे कुछ इस तरह का बनेगा। और ये डायग्राम अगर बनेगा तो इसकी इक्वेशन ये होती है, ठीक है। कंपेयर करते हैं, यहाँ से हमें पता है वर्टिसेस यहाँ से मुझे मिल गया ए की वैल्यू है वो सिक्स मिल गई, ठीक है। अच्छा ये जो फोकाई है ना, इसका होता है plus minus C comma zero, तो यहाँ से सी भी मुझे कितना मिल गया, फोर मिल गया। अब मुझे बी चाहिए बस इक्वेशन के लिए, तो हमें पता है ना कि भाई इनमें रिलेशन होता है इन तीनों में ए बी सी में, वो रिलेशन क्या है, रिलेशन है A square is equal to B square plus में सी स्क्वेयर। यहाँ से ए की वैल्यू रखी सिक्स का स्क्वेयर, बी की मुझे पता नहीं है, सी की वैल्यू रखी फोर का स्क्वेयर, और बी स्क्वेयर यहाँ से आ गया थर्टी सिक्स में से मैंने सिक्सटीन माइनस कर दिया और ये ट्वेंटी आ गया। अब मुझे इस इक्वेशन में सिर्फ सब्स्टिट्यूट करना है क्योंकि मुझे तो इक्वेशन पूछी थी, तो ये हो जाएगा X square divided by A square. A square यहाँ से मैंने कितना है, देखिए ए अगर सिक्स है तो ए का स्क्वेयर थर्टी सिक्स हो जाएगा, प्लस में वाई यानी कि Y square upon B square, ये ट्वेंटी आ गया, and this is equal to one. ये क्वेश्चन इजी है, बस मैं एक लाइन बोलूँगा कि आपको ए बी सी निकालना है, काम खत्म। चलिए एक और ले लेता हूं। अगर देखोगे इस तरह के क्वेश्चन भी आ जाते हैं, ये दोनों में से एक कर देता हूं। अगर हमें एंड्स दे रखे हैं, पहले चलिए फोर्टीन ले लेते हैं। इस क्वेश्चन में कहता है कि भाई मेजर एक्सिस है ना, आपको नहीं लगता एक्स की वैल्यू जीरो है और वाई दे रखा है तो ये पक्का कहां पे लाई करेगा, ये हंड्रेड वन परसेंट ये जो वाला इलिप्स है ना वो ये वाला इलिप्स होगा जो कि वाई एक्सिस पे लाई करेंगे जिसके फोकाई। क्लियर। मेजर एक्सिस ये होते हैं, यानी कि ये जो एंड पॉइंट है ना ये मेजर एक्सिस के हैं, ये वर्टिसेस है कुल मिला के, और इसके एंड पॉइंट होता है जीरो प्लस माइनस में ए।
ठीक है, तो यहाँ से कंपैरिजन करने पे ए कितना आ गया, रूट फाइव आ गया। ठीक है, माइनर एक्सिस ये होता है, इसके एंड पॉइंट ये है, प्लस माइनस बी है ना, तो ये अगर मैं प्लस माइनस बी से कंपेयर करूँगा ना माइनर एक्सिस, तो यहाँ से बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन आ जाएगी। अच्छा, ए और बी मिल गया तो लफड़ा ही नहीं है। हमें पता है जो वाई एक्सिस पे इलिप्स लाई करता है ना, उसकी इक्वेशन ये है, इसमें हम वैल्यू पुट करेंगे एक्स स्क्वेयर, ए की मेरे लिए रूट फाइव आई है तो ये ए का स्क्वेयर करूँगा तो फाइव हो जाएगा, फिर वाई, ये बी की वैल्यू आएगी। देखिए मैं इसको चेंज कर देता हूँ, ये मैंने ठीक नहीं लिखा, ये क्या कह रहा है इस इक्वेशन में, बी स्क्वेयर पहले आएगा तो बी की वैल्यू तो वन है, ये वन आ गया, फिर ए स्क्वेयर आएगा, यानी कि यहाँ पे लिख देता हूं मैं y का स्क्वेयर प्लस का साइन है ये, y का square upon a square root five का स्क्वेयर फाइव आ गया is equal to one. This is the required equation जो हमसे पूछी गई है। बात बनी, आपको दो चीजें समझ में आनी चाहिए, पहले तो ये वाई एक्सिस पे लाई कर रहा है एक्स पे, दूसरा उसकी इक्वेशन याद होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए ये भी एक जैसे हैं फिफ्टीन सिक्सटीन, मैं सिक्सटीन कर लेता हूं, आपको अगर समझ में आ जाएगा तो आप इजीली कर लोगे। लेंथ ऑफ माइनर एक्सिस दे रखी है सिक्सटीन और फोकाई, देखिए फोकाई कहां लाई कर रहा है, एक्स की वैल्यू जीरो है तो साफ साफ डायग्राम से पता लग रहा है कि इसकी जो फोकाई है ना वो वाई एक्सिस पे लाई कर रहा है, और वाई एक्सिस पे होता है तो उसकी इक्वेशन ये होती है, ए और बी निकालते हैं। माइनर एक्सिस है ये वाला, ये जो लेंथ है ना, ये लेंथ माइनर एक्सिस कहलाती है इस केस में, ठीक है, और ये लेंथ टू बी के बराबर है, तो माइनस यानी कि ये जो टू बी है ना वो मुझे सिक्सटीन दे रखा है, तो बी मेरा एट आ गया, ठीक है, बी निकल गया, ए और मुझे चाहिए। फोकाई जो है ना वो हमें पता है कि भैया ये सी होता है, तो इससे अगर मैं कंपेयर करूंगा ना प्लस माइनस सी से, तो सी की वैल्यू यहाँ पे सिक्स आई। चलिए हमें रिलेशन पता है, जो रिलेशन है ना ए बी सी में, वो रिलेशन क्या है, ए का स्क्वायर इक्वल टू बी का स्क्वायर प्लस में सी का स्क्वायर। बी की वैल्यू रखी एट का स्क्वायर, सी की वैल्यू रखी सिक्स का स्क्वायर, ये हंड्रेड आ गया। और हमसे पता है भाई ए स्क्वायर हंड्रेड है, हमें तो ए स्क्वायर ही तो चाहिए था। इस इक्वेशन में वैल्यू पुट कर देंगे जो हमें चाहिए है, यानी कि एक्स स्क्वायर के नीचे बी स्क्वायर है, बी की वैल्यू एट है, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर हुआ, वाई स्क्वायर के नीचे ए स्क्वायर है, यानी कि वाई स्क्वायर ए की वैल्यू हंड्रेड है, ये लीजिए हंड्रेड लिख दी। This is the required equation which is needed. Done. Next question की बात करते हैं। देखिए ये अब इंडिविजुअल अलग अलग क्वेश्चन आने लगे। क्वेश्चन देखिए बड़ा इजी है। पहले तो ये बताओ इसका फोकस देख के, इसकी फोकाई देख के कहाँ लाई करेगा, भैया वाई जीरो है तो वाई जीरो है तो, तो सीधी सी बात है इसका फोकस एक्स एक्सिस पे लाई करेगा। पहला दिमाग में तो ये आना है, करेक्ट भाई। और हमें पता है कि भैया फोकस जो है ना वो plus minus c comma zero होता है, तो सी की वैल्यू यहाँ से थ्री आ गई, ठीक है जी। और ए की वैल्यू यहाँ पे फोर दे ही रखी है, तो मुझे बी और चाहिए, क्यों चाहिए? क्योंकि इक्वेशन चाहिए ना। तो b का रिलेशन मुझे पता है, ये ए बी सी के बीच में रिलेशन क्या है, ये होता है a का स्क्वायर बराबर है बी स्क्वायर प्लस में सी स्क्वायर। सी की वैल्यू रख देते हैं, बी की वैल्यू रख देते हैं, ये हो गया फोर का स्क्वायर, ये होगा बी स्क्वायर और ए सी का स्क्वायर थ्री का स्क्वायर। सिक्सटीन में से नाइन माइनस करेंगे, यानी कि सिक्सटीन माइनस नाइन करेंगे तो सेवन आया। अब इस इक्वेशन में पुट कर देते हैं, यही तो चाहिए था मुझे। X square upon A square, A square यहाँ पे हमारे पास है फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, ठीक है जी। बी स्क्वायर मैंने अभी अभी निकाला है जी, सेवन आया, इक्वल टू वन है। So this is the required equation of ellipse जो हमसे पूछी गई है। डन। एटीन क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए थोड़ा और अलग आ गया। अब क्वेश्चन देखो, इसने साफ लिख दिया है कि भाई जो फोकाई है ना वो कहाँ पे लाई कर रहा है, एक्स एक्सिस पे लाई करता है उसका फोकस। तो पहला तो काम है डायग्राम बना लो, और जब इसका डायग्राम बनाया तो ये डायग्राम बन के निकल के आया। आगे क्या दे रखा है, कहते हैं अगर एक्स एक्सिस पे लाई करता है तो ये इक्वेशन बनती है, ठीक है। बी की वैल्यू थ्री है, सी की वैल्यू फोर है, सेंटर पे ओरिजिन है, ये सेंटर है, ये निकालना है। तो रिलेशन को याद करता है, what is the relation between, relation था A square is equal to B square plus में सी स्क्वायर, ठीक है जी। ए स्क्वायर यानी कि बी की वैल्यू कितनी यहाँ पे थ्री है ना, थ्री का स्क्वायर प्लस में फोर का स्क्वायर, नाइन प्लस में सिक्सटीन करा, ट्वेंटी फाइव आया। तो ए स्क्वायर मुझे ट्वेंटी फाइव मिल गया। मुझे तो इक्वेशन निकालनी है तो सीधा मैं इक्वेशन निकालूंगा, यानी कि ये क्या बन जाएगा, एक्स स्क्वायर के नीचे ए स्क्वायर यानी कि ट्वेंटी फाइव, वाई के बी स्क्वायर है, बी स्क्वायर की वैल्यू है थ्री, तो थ्री का नाइन हो जाएगा equal to one. So this is the required equation जो हमसे पूछी गई है। बात बनी। नेक्स्ट ले लेते हैं। देखिए 19 और 20 में से ना अक्सर एक ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आ जाता है। 19 क्वेश्चन देखते हैं। कहता है भाई major axis on the Y, इसने साफ दे रखा है। पहला काम है वाई एक्सिस पे है ना, तो इसका डायग्राम देखो भैया, ये इस तरह का डायग्राम बनेगा, ठीक है। ये कह रहा है भाई मेजर एक्सिस है ना वो वाई पे बनेगा, करेक्ट, ठीक है। चलिए भैया, अब ये कहता है कि पास, अच्छा नई चीज आ गई इसमें, आपने देखा ये क्या कह रहा है, कहता है कि भाई ये दो पॉइंट से पास कर रहा है, ये वाला जो पॉइंट है ना वो थ्री कोमा टू लगा लीजिए, ये वन कोमा, मतलब दो पॉइंट मैंने रैंडम ले लिए वन कोमा सिक्स। अब हमें पता है अगर मेजर एक्सिस वाई पे है तो जो इक्वेशन होती है ना वो पैराबोला सॉरी इलिप्स की इक्वेशन होती है x square upon B square plus में y square upon A square और this is equal to one.
पहला पॉइंट ले लेते हैं वन कोमा सिक्स जिससे या थ्री कोमा टू से पास करती है। तो मैं इसको डिवीज़न कर लेता हूँ। चलिए मैं डिवीज़न इस तरह से करता हूँ, ये क्योंकि थोड़ा सा हमें ये तीन चार मार्क्स में आता है तो इसका डिवीज़न इस तरह से कर लेते हैं, तीन पार्ट में समझाने में आसान रहेगा। चलिए समझाते कैसे। सबसे पहले देखिए, अगर पॉइंट थ्री कोमा टू से पास करती है तो ये पॉइंट पुट करने पर सेटिस्फाई करना चाहिए। तो x की जगह पे मैंने थ्री रखा तो थ्री का स्क्वायर, ठीक है, अपॉन बी स्क्वायर प्लस में वाई स्क्वायर यानी कि टू का square upon a square, this is equal to one, और ये क्या बन गया nine upon b square plus में फोर अपॉन ए स्क्वायर, ये एक इक्वेशन बन गई। अगर मैं दूसरा पॉइंट ले लेता हूं, दूसरा पॉइंट है सिक्स वन कोमा सिक्स, ये लीजिए, इससे भी पास करता है तो भैया ये भी पुट करने पे सेटिस्फाई करना चाहिए। X की वैल्यू वन रखा तो वन का स्क्वायर तो वन आया, ये बी स्क्वायर हो गया, y की सिक्स है तो thirty six upon a square, ये सेकंड। अब आपको पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन याद दिलाता हूं। पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन में क्या था, रिड्यूसेबल वाले में मैंने क्या करा, वन बाई ए स्क्वायर को ना इसको मान लीजिए यू मान लीजिए, राइट, कुछ भी मान लीजिए एल, और वन बाई बी स्क्वायर को ना आपने वी मान लीजिए। और आप इसमें कोई लिमिटेशन नहीं, पहले वाले को मान लीजिए बी स्क्वायर को आप यू मान रहे हो तो ये आपको नोटेशन शो करना पड़ेगा कि भाई मैं ले क्या रहा हूं। लेट इसको मान लीजिए यू ले लिया, इसको वी ले लिया, तो ये रिड्यूस होके क्या बन जाएगी, ये बन जाएगी नाइन you plus में four v equal to one. इसको मैंने इक्वेशन वन माना। ये इक्वेशन जो है वो क्या बन जाएगी, बी की जगह रखेंगे तो u plus में thirty six v is equal to one. Done. अब मुझे सिर्फ और सिर्फ इन दोनों इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट करना है, लेकिन कोफिशिएंट बराबर कर लेते हैं। ये जो सेकंड इक्वेशन है ना, इक्वेशन जो सेकंड है इसको मल्टीप्लाई कर देता हूं, मुझे नाइन you चाहिए ना, तो नाइन से मल्टीप्लाई कर देता हूं इक्वेशन सेकंड को और माइनस कर देता हूं इक्वेशन वन को, इसको नाइन से मल्टीप्लाई करता हूं, ये क्या बन जाएगा नाइन you plus में ये हो जाएगा नाइन सिक्स है fifty four, four twenty seven और इसमें ट्वेंटी सेवन में फाइव जोड़ोगे thirty two v is equal to nine. ये वाला एज it is लिख देते हैं नाइन you plus में फोर we और ये हो गया वन। जब इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो मेरा आंसर देखिए क्या आएगा, माइनस माइनस ये दोनों कैंसिल हो गए, यहां से आ गया three twenty v is equal to ये वन करोगे तो एट, ठीक है जी। तो v कितना आ गया eight divide by three twenty यानी कि ये वन बाई फोर्टी आ गया, वन बाई फोर्टी आ गया। अब इसको मैं एक पुट कर देता हूं यहां पे, डन। <clears throat> पुट करने पे क्या आएगा, u plus में 36 और v की जगह पे रखा one by forty is equal to one, four से ही हो रहा है, फोर नाइन जा और फोर टेन जा, तो ये u आ जाएगा वन माइनस में nine by ten, one minus इसको कर रहे वहां पे नाइन जाके माइनस हो जाएगा, वन बाई टेन आ गया, ठीक है। U क्या था, u था हमारा वन बाई बी स्क्वेयर, तो ये वन बाई बी स्क्वेयर के बराबर कर दिया, तो बी स्क्वेयर यहाँ पे टेन आ गया, ठीक है जी। ये कितना बराबर था अगर आपको याद होता, ये वाला, ये था one by A square V के बराबर था, ये वन बाई ए स्क्वेयर था। अब मुझे इस इक्वेशन में जो मुझे इक्वेशन चाहिए थी, इसमें एक्स स्क्वेयर के नीचे बी की वैल्यू यहाँ टेन मिली, ठीक है जी। वाई स्क्वेयर अपॉन ए के नीचे क्या आया, फोर्टी आया। This is so this is a required equation of ellipse जो मुझे चाहिए थी। ये थोड़ा अलग था, I think easy था। अब इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन देखिए, सेम क्वेश्चन है, हमें दे रखा है दो पॉइंट, यानी कि और इसने साथ है मेजर एक्सिस है ना, एक्स एक्सिस पे मेजर एक्सिस। पहला स्टेप है, अगर फर्स्ट पॉइंट को मैंने यहां पे रखा एक्स और वाई की जगह पे फोर कोमा थ्री रखा, तो फोर कोमा थ्री रखूंगा तो फोर का स्क्वायर सिक्सटीन और ये नाइन, यानी कि ये इस तरह का बन गया। दूसरा पॉइंट अगर मैं रखता हूं ना सिक्स कोमा टू, तो ये हो गया सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स और फोर का स्क्वायर टू का। इन दोनों में वन बाई you square को मैं क्या मान लेता हूं, वन बाई you, देखिए वन बाई you square को मैं मान लेता हूं यहां पे यू और वी, जैसे मैंने पहले माना था। अब सिमिलरली वन बाई इन दोनों में जो मैंने अभी करा था यू और we substitute करा, यू और वी करने के बाद ये सिक्सटीन you बना, ये नाइन we बना पहली इक्वेशन, ये थर्टी सिक्स you बना, फोर बी ये सेकेंड इक्वेशन बना। अच्छा, इसको लिखना पड़ेगा आपको। आप क्या कर रहे हो, आपने इसको कंसिडर करा है वन बाई ए स्क्वेयर को यू माना है, ठीक है जी, वन बाई बी स्क्वेयर को वी माना है। इन दोनों इक्वेशन को फिर मैंने सिंप्लीफाई करा, सिंप्लीफाई करने पर u और v निकला, u आया वन बाई फिफ्टी टू, तो one by A square one by fifty two आया। V जो अगर आप देखोगे तो उसकी वैल्यू हम वो देख लेते हैं, v की वैल्यू यहां से आ गई वन बाई थर्टीन, वो होता है वन, v है क्या वन बाई बी स्क्वेयर, ये वन बाई बी स्क्वेयर इसके बराबर है, ये वन बाई ए स्क्वेयर इसके बराबर है। I think पैसे पुराने वाला क्वेश्चन की तरह नहीं है, हमें तो सब्सटीट्यूट कर दिया इनका आंसर, और this is the required equation of ellipse. So with this our video is over. Thank you very much.